भारत को बतनाहा वाटा बिराटनगर सम्मक को मालवाक रेल सेवा छिट्टै संचालन हुने भई को छुँँँदो के ही साता भित्राई कार्गो रेल संचालन हुने भई पछी रेल को लिक राइस्टेशन लगायत को अवस्ता का विशयमा परिक्षन गरिये को भारती रेलवे माले गाउन जोन का प्रोफेसर चीफ सेफ्टी अफिसर सीता राम सिंकु, सीटी राम गोपाल, सीडी ए तपन कुमार र कटिहार का एडी आरेम बिके चोदरी लगायतले भारती अवस्ता को जांच बोज गरे का भारती रेलवे का उच्च अधिकारी सहित दर्जनों को संख्यामा प्रावी दिखरू उक्त टोली मा सहवागी थिये। परिक्षन को क्रम मा एक दूइठाउं मा रेल लिक मा सामन्नेक गरवरी फेला परेपची प्रावीजिक टोली ले ततकाले मरमत गरे को थियो। आउं दो जून को पहिलो साता देखी कारगो रेल संचालन को तयरी गरिये को रेलवे सिविल वर्क इंचार्ज सिवकुमार मंडल को भनाई छा। परिक्षन को क्रम्मा, स्टेशन, सिगनल, रली को भोती कवस्था दुरुस्त फेला परे को नेपाल भारत रेल यात्री सहजी करन समिती जोगवनी का ध्यक्ष राजिसकुमार सर्माले जानकारे दिन भायो। अधी इसकी परकरिया प्राराम होगी, महिने के अंतिम तक दोनो देश के परधान मंत्री के दुवारा भर्चुअल मोड में परकरिया चल रही है उदगाटन की इसकी। बथनाहा रेलवे स्टेशन बाटा बिराटनागर को बुध्नगरी स्थेत नेपाल कस्टम यार्ड सम्मको जन्डई 7 किलोमेटर दुरी मां पहिलो पटक 2006 तर कार्तिक मां रेलवे लीक परिक्षन गरिये को थियो। संगिये सरकार को रेलवे विभाग बहती की ओजना तथा पुर्वाधार विकास मंत्रा लेले रेलवे संचालन का लागी तयार भयको पुर्वाधार भारत पक्षबाट जिम्मा लियी संचालनल मां लियाउनु पर्णे हुन्छ। कारगो रेल का लागी अंतिमे स्टेशन विडाटनगर पुर्वाको कठरी मां निर्मान गरनु पर्ने भाय पनी मुआबजा विभाध का कारण काम रोकिये को अबस्थाच्छ। 2068 साल देखी शुरू भाय को बतनाहा कठरी रेल मार को निर्मान कारे 2073 साल मां संपन्न भईशक्नु पर्ने थियो।